नमस्ते मेरा नाम प्रतीक्षा है और आप देख रहे हैं ललन टॉप लोग जन्शक्ती पार्टी यानि लजेपी में बगावत हो गई है पार्टी के छह में से पाथ सांसदों ने राश्ट्री अध्यक्ष चिराग पासवान के खिलाफ ही मोर्चा खोल दिया है सांसदों ने लोकसभा स्पीकर ओम बिल्ला को पत्र लिखकर कहा है कि उन्हें लजेपी से अलग एक अन्य पार्टी के रूप में मानिता दे दी जाए लेकिन सवाल है कि क्या ऐसा संभव है क्या सांसदों का एक समूँ अपनी अलग पार्टी बना सकता है बताएंगे आपको लेकिन सबसे पहले लोचपा में पड़ी फूट का मामला समझ लीजे अध्विक को बलट कैंसर है उसके माबाप उसके इलाज कराने में और समर्थ है इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की जरूरत है डिस्क्रिप्शन में दियो है लिंक पजाएं और अध्वी के उमीद बनें क्या है ये मामला? साल 2019 के लोगसभा चुनाओं में लोचपा ने 6 सीटे जीती थी चिराग पास्वान, जामूई, पशुपती पारस पास्वान, हाजीपूर, रामचंद्र पास्वान, समस्तिपूर, चंदन सिंग, नवादा, बीडा देवी, वैशाली, और महबूबली, केसर, खगडिया ये लोग इन जगों से लोशपा के सांसद है रामचंद्र पास्वान की मौत हो गई, उपचुना हुए, उनके बेटे प्रिंस राज ने समस्तिपूर, लोगसभा सीट जीत ली पशुपती और रामचंद्र पास्वान, क्रमशह, चिराग के चाचा और ताउ है, प्रिंस ठहरे, चिराग के चचेरे भाई साल 2020 में पार्टी सुप्रीमो रामविलास पास्वान की मृत्यू के बाद चिराग पास्वान लोचपा के अध्धक्ष बन गए थे, अब बस खुद चिराग को छोड़कर बाकी सांसद अलग हो गए और कहा कि उनके नेता चिराग नहीं, बलकि पशुपती पारस है अलग पार्टी की मांग कर दी, पार्टी का विभाजन कैसे होगा, ये भी साफ नहीं है पार्टी का सिंबल किसके पास जाएगा, ये भी साफ नहीं है अब लोगसभा स्पीकर अलग पार्टी को इजाज़त देते हैं, तभी विभाजन को आधिकारिक माना जाएगा फिर आयोग की नियमावली के अनुसार निरने लिए जासकते हैं अलक पार्टी बनाने का तरीका गया है लोगों का समूह मिलकर नया राजनीतिक दल बना सकते है इस दल को चुनाव आयोग में रजिस्टर कराया जासकता है चुनाव लड़ा जासकता है वगेरा लेकिन वर्तमान स्थिती में ये प्रोविजिन नहीं है सांसदों और विधायकों के दल बदलने की स्थिती में दल बदल कानून लागू हो जाता है ये कानून एक मार्च 1985 में लागू किया गया था समविधान में 52 संशोधन के तहट 10 वी अनुसूची जोड़ी गई इस कानून के तहट विधायकों और सांसदों के पार्टी बदलने पर रोक लगा दी गई इसमें प्रावधान है कि दल बदल के कारण सांसदों विधायकों की सदस्यता भी खत्म हो सकती है हाला कि कानून के मताबिक चुने गई सदस्यों को अयोग्य करार देने का फैसला सदन के अध्यक्षी ही करते है लेकिन इसमें एक कैच भी है नियम है कि अगर किसी पार्टी के दो तिहाई सांसद या विधायक दूसरी पार्टी के साथ जाते हैं उनकी सदस्यता खत्म नहीं होगी अगर पार्टी का बटवारा होता है और एक तिहाई विधायक नया ग्रूप बनाते हैं तो उनकी सदस्यता नहीं जाएगी बाद में साल 2003 में इस कानून को संशोधित किया गया समवेधान के 91 संशोधन के तहट सामूहिक दलबदल को भी असमवेधानिक करार दे दिया गया इसके तहट अगर किसी पार्टी के दोतिहाई सदस्य मूल पार्टी को छोड़कर दूसरी किसी पार्टी में शामिल हो जाते हैं तो उनकी सदस्यता नहीं जाएगी अगर कोई पूरी पार्टी किसी दूसरी पार्टी में विले कर लीती है तो किसी की सदस्यता नहीं जाएगी पार्टाक और दर्शक नई पार्टी और दूसरी पार्टी के अंतर को समझें वहीं पर सारा खेल है इसके अलाबा अगर किसी पार्टी के सांसद विधायक अलग होकर नई पार्टी बना लेते हैं तो भी किसी की सदस्यता नहीं जाएगी यही नहीं अगर पार्टी के दूती हाई सदस्य किसी नई पार्टी में शामिल हो जाते हैं तो भी सदस्यता बच जाती है तमाम स्थितियों में स्पीकर का फैसला आखरी माना जाता है और स्पीकर के फैसले की समीक्षा भी हो सकती है लेकिन केवल कानूनी तौर पर ही कानूनी मामलों की वेबसाइट लाइव लौ की एक रिपोर्ट की मताबिक 1957 से 1967 तक 552 बार सांसदो और विधायकों ने अपने दल बदले 1967 में 430 बार सांसदो विधायकों ने पार्टी बदली 1967 के बाद एक वक्त ऐसा आया की दल बदलने के कारण 16 महीनों में 16 राज्यों की सरकारी गिर गए इसी दोरान हर्याना की विधायक गयालाल ने 15 दिनों में 3 बार पार्टी बदली थी खबरे बताती हैं कि गयाराम के दल बदल को देखते हुए नारा चला था आयाराम गयाराम फिर 1985 में राजीव गंधी सरकार विधायक लेकर आई और बदलावों की फेहरिस्त लगी कानूनों को देखें तो लोजपा के मामले में गेंद अभी स्पीकर के हाथ में है बाकी जो होगा पता चल ही जाएगा पता चल जाएगा तो हम आप तक लेकर जरूर आएंगे आप देख रहे हैं ललन टॉप मेरा नाम प्रतीक्षा है हमसे जुड़े रहें शुक्रिया